ओ बेटा जी बहुत कंफ्यूजन है। अमीर हमें गरीब समझते हैं और गरीब हमें अमीर समझते हैं। ਖਸਮਾਂ ਨੂੰ ਖਾ ਗਏ ਤੇਰੇ ਫਜ਼ੂਲ। ਵੇ ਚੁੱਪ ਕਰ, ਚਾਈਨਾ का रितेश देशमुख है। ਛੇਤੀ ਕਰ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਤੌਬਾ ਤੌਬਾ, ਅੱਲਾ ਜੀ, ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ। ਜੇ ਪਹਿਲੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਲੱਤਾਂ ਤੋੜ ਦੇਣੀ ਹੈ।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to podcastic. दोस्तों, माएँ तो सबकी सांझी होती हैं, सबको प्यारी होती हैं, लेकिन हमारे सोसाइटी की एक ख़ास माँ है जिसका सोचने का अंदाज़ थोड़ा सा डिफरेंट होता है। इनका जो सरकैज़म होता है वो कोई नेक्स्ट लेवल का होता है और मुहावरे इनको उंगलियों पे याद होते हैं। गुस्सा ऐसा कि अब्बा भी पनाह मांगे, लेकिन प्यार ऐसा कि सब गम भुला दे। तो दोस्तों, हमारे स्टूडियो में बनने जा रहे खूबसूरत समा, क्योंकि आज हमारी गेस्ट हैं एक मिडिल क्लास माँ। तो आइए इनका खैर मकदम करते हैं और इनसे अपने गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम माँ जी, कैसी हैं आप?
ਬਸ ਪੁੱਤ ਕੀ ਦੱਸਾਂ, ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ।
मैं आपका हाल पूछ रहा हूँ, आप मुझे मुल्क का हाल बता रही हैं।
हाँ तो पाकिस्तान हम जैसे लोगों से ही बसता है ना, ਅੰਗਰੇਜ਼ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ। ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਮੁਲਕ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਤੂੰ ਵੀ ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਹੁਮਾਯੂੰ ਸਈਦ ਬਣਿਆ ਫਿਰਦਾ ਹੈ।
हाँ जी, ऐसी बात नहीं है, अमीर लोग भी रहते हैं यहाँ पर।
ओ बेटा जी, अमीर लोग कौन से पूरे के पूरे पाकिस्तान में होते हैं? ਇੱਕ ਟਾਂਗ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਦੂਜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਾਹਰ ਵਿੱਚ। ਪਾਰ ਵਾਲੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਆ ਸਾਰੇ ਹੈਂ। ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ। ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਗਰੀਬ ਤੇ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਔਰ ਦੂਜੇ ਹੁੰਦੇ ਅਫਸਰਸ਼ਾਹੀ।
बाय the way, आप अपने आप को किस स्टेटस में कंसिडर करती हैं, मतलब गरीब हैं कि मिडिल क्लास है?
ओ बेटा जी बहुत कंफ्यूजन है। अमीर हमें गरीब समझते हैं और गरीब हमें अमीर समझते हैं।
मतलब हाउ?
ओ मतलब ये कि जो हमारी काम वाली आएगी ना हमीदा, उसको लगता है कि हम ठीक ठाक लोग हैं।
हाँ, ओके,
और जो दूजी गली च बड़ी वाली कोठी है ना, उधर ਰਹਿੰਦੀ है बख्तो।
अच्छा,
और बख्तो एक दिन आ गई राशन लेके, कहती है जी मैंने सुना है सफेद पोश लोगों के हालात बड़े तंग हैं। और मैंने कहा बीबी तंग है पर इतने भी तंग नहीं है कि रोटी पानी से ही चले जाएं।
ओ ओ that's that's very embarrassing. तो क्या आपने वो राशन फिर वापस कर दिया?
नहीं मैंने वापस तो नहीं किया, मैंने कहा हमारे जानने वाले हैं सफेद पोश हैं, उनको दे दूंगी।
हम्म
असल में हुआ ये था कि जो पिछली वाली बड़ी ईद थी, ਸਾਰੇ ਮੁਹੱਲੇ ਵਾਲੇ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਸੀ, ਖਾਨਦਾਨ ਵਾਲੇ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਬੜਾ ਜਾਨਵਰ ਵੱਡਾ ਜਾਨਵਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਛੋਟਾ ਜਾਨਵਰ ਕਰਨਾ ਹੈ।
हम्म हम्म हम्म
तो तुम्हारे पायन नहीं है, उन्होंने कर्जा उठाया है तो हमने दो छोटे जानवर कर लिए।
हम्म ओके, दो बकरे ले लिया आपने।
हाँ, उसके बाद फिर हम लोगों को जरा राशन पे ना हाथ टाइट करना पड़ा था, तो फिर मैंने राशन रख लिया।
यानी कि आपने बड़ी ईद पर कर्जा उठाकर बकरे लिए सिर्फ लोगों को खुश करने के लिए कि उनको पता लगे कि हमने कुर्बानी की है, और ख़ुद आप राशन पानी से भी तंग हो गए।
हाँ बेटा, बस बस अल्लाह हमारे हालात पे पर्दा ही डाले रखे तो अच्छा।
ओ आई सी।
हम्म, कौन है ऐसी?
<laughs> नहीं नहीं, it's just an expression, मतलब मेरा तकिया कलाम है, अक्सर बोलता रहता हूँ।
हाँ है, ਤਕੀਆ ਤੋਂ ਯਾਦ ਆਇਆ, मैंने ਤਕੀਆ ਵਾਲੇ ਸ਼ਾਟ ਧੋकर ਛੱਤ ਚ ਸੁੱਕਣੇ ਡਾਲੇ ਸੀ। ਹੋਰ ਤੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਵਾਲਾ ਮੌਸਮ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰੁਕ।
हेलो, हाय नी टुट पैनी है ते अद्धी कॉल च तूने फोन उठा लिया, जरूर फोन विच वड़ी हुई नी। अग लगे इस फोन नू। मेरी बात सुन, वो उत्थे कोठे च जा, सारे तकिए वाले शार्ट ते कपड़े ते मंजियां ला के नीचे रख। जे पहले बारिश हो गई ना ते मैं तुहाडी लत्तां तोड़ देनी है।
थोड़ा टेक it easy, कोई बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं।
तू ते चुप कर एक मिनट। अब बात सुन, ते तू छत पे जा और साथ वाले घरे च ना झाती मार के वेख के की हो रहा है, शानो की कर रही है। हाँ उसकी वो नंद आई थी ना दो दिन से, बड़ा शोर आ रहा सी। हम्म, बात सुन, जाके चेक कर ते मुझे व्हाट्सएप पे ना वो बोल के मैसेज कर, है ठीक है? हाँ रब राखा।
ये आपने किसको कॉल की थी?
और मेरी बेटी है ना माशाल्लाह जवान हो गई है, अठ साल दी है पूरी।
आठ साल की तो बच्ची होती है, जवान कैसे हो गई है? ठीक है,
चुप कर। और बेटियां जो है ना वो बहुत जल्दी जवान हो जाती हैं, मैंने तो इसका जहेज भी इकट्ठा करना शुरू कर दिया अभी से।
कैसी बातें कर रही है? She is only eight यार, आप उसकी जहेज की बातें कर रही हैं।
मेरी बात सुन, मुहावरा है कि ਬੂਹੇ ਆਈ ਜੰਝ ਤੇ ਮਿੰਨੋ ਕੁੜੀ ਦੇ ਕੰਨ।
मतलब
ओ मतलब ये है कि मैं हाथ पे हाथ धरे रख के बैठने वाली माँ नहीं हूँ, प्लानिंग से चलती हूँ मैं। और वैसे भी हम गरीब लोग हैं, ऐसे कतरा कतरा करके तो समंदर बनाते हैं। अभी से इकट्ठा करना शुरू करूंगी तो जब जवान होगी, शादी वाली उम्र होगी तो जहेज इकट्ठा हुआ हुआ होगा ना।
लेकिन आप बजाय उसके जहेज पे पैसे लगाने के आप उसकी तलीम पर इन्वेस्ट करें ना भाई।
हाँ पुत, ए गल तू सही की है, चंगी गल की है।
हम्म
कल को उसकी शादी होगी तो उसकी सास कहेगी ऐ वेख नजर उतारो मेरी नूंह दी, वो डिग्री लेकर आई है। रुक मैं पहले इस डिग्री नू फ्रेम करके लिविंग रूम में लगा दूं, बहुत बरकत होएगी। है
माँ जी आप ऐसी सरकास्टिक हो रही है, ऐसी बात नहीं है। मैं मेरे कहने का मतलब
और वे चुप कर, चाइना का रितेश देशमुख है। तुझे पता भी है लोग सौ सौ बातें करते हैं। इस माशरे में ना सिर्फ उसी लड़की की इज्जत होती है जो जहेज में सारा वाह वाह करके सामान लेकर जाए है और डिग्री लेकर जाएगी ना अगर मेरी बेटी, तो सास ने ना एक साल में डिग्री समेत एक्सपेल करके घर भेज देना कि ऐ फड़ो डिग्री ते मूंगफली खा के ना छिलके भी सुट लो।
देखिए अम्मा जी, मेरे कहने का ये मतलब है सिंपली कि आप अपनी बेटी की शादी उस घर में करें ना जहाँ इंसान की वैल्यू हो, ना कि जहेज के सामान की।
ओ बेटा जी, ऐसे घर जो है ना वो सिर्फ नावलों में या ड्रामों में होते हैं, असल में नहीं होते ऐसे घर। तो मेरी बात सुन, जो मैं हर महीने राशन, सब्जी, कपड़ा लीरा और बल्कि मैं तो छान टुक्कर ते रद्दी बेच के जो पैसा जोड़ के कमेटियां डाल रही हूँ ना, मुझे डालने दे। और अपनी जो वो फ्री के ज्ञान की बातें हैं ना, ये उनको सुना जो वेले बैठ के तेरी पॉडकास्ट देखते हैं बैठ के।
अम्मा जी आप तो गुस्सा कर गई, मेरा वो मतलब ही था। चलिए आपके लिए मैं कुछ खाने के लिए मंगवा देता हूँ।
हाँ है, मैं नहीं खाती बाहर दा, निरी बीमारी ते महंगा अलग।
क्यों?
अब बाहर वेख, दो हजार की होंदी है इन्नी सी चिकन कढ़ाई, मरना ते भुल्ला हुआ इन होटल वालों को। दो हजार में ना मैं पूरे हफ्ते का राशन सब्जी समेट के ले आती हूँ।
उस दिन ਮੇਰਾ ਮੁੰਡਾ ਹੁਜ਼ੈਫਾ नहीं है, और ਮੈਨੂੰ कहता है अम्मी जी बाहर जाएंगे तो बाहर खाना खाकर आएंगे।
हाँ।
मैं कहा कोई ज़रूरत नहीं है, बाहर जाओ ते खाना खा के जाओ और ऐसे घूम के आ जाओ। और ਬਹੁ ਅੰਨੀ ਪੈ ਗਈ है ना ते पठान वाली कोन वाली आइसक्रीम खा लो ते अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला।
<laughs> वैसे आपका लड़का कितने साल का, क्या करता है वो?
और सोलह साल का है और सारा वक्त आवारा गर्दियां। हाय ਮੈਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੂੰ ਪੁੱਤ ਮੇਰਾ ਥੋੜਾ ਸਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਜਾ ਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਅਫਸਰ ਲੱਗ ਜਾ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੈੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। पर नहीं, हर वक्त बस वीडियो गेम ते वीडियो गेम, कंप्यूटर ਵਿੱਚ ਮਰਾ ਪੜਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਲਾਪਰਵਾਹੀਆਂ ਤੇ ਬੇਵਸਾਈਆਂ।
हम्म।
उस वक्त हम पिछले हफ्ते जा रहे ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫੁੱਫੋ ਦੇ ਘਰ ਚ ना, तो मैंने कहा बेटा सारी बत्तियां ऑफ कर कर आ, लेकिन एक से दो लाइटां जो है ना कार की खिड़की वाले कमरों की ना ऑन कर कर आ जा, और सारी लाइटां बंद कर कर आ गया है।
अच्छा, तो इसमें क्या हर्ज है भैया, आप कहीं जा रहे हैं तो लाइटें बंद कर दें।
ओ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ आजकल हालात नहीं ठीक। पहली बात तो ये कि कार कभी भी नहीं ਕੱਲੇ ਛੱਡਣਾ चाहिए है, और दूजी बात ये है कि जब भी घर से जाना पड़ भी जाए ना मजबूरन, एक दो बत्तियां जो है ना वो हर ਵੇਲੇ ऑन रहनी चाहिए,
हम्म। इसकी क्या लॉजिक है?
वो चोर डाकू नहीं आंदे फिर।
<laughs> नहीं, उनको क्या लगता है कि लाइट चल रही है मतलब घर में कोई है तो हम चोरी ना करें।
हाँ बिल्कुल सही समझा है तू।
और जो इतना नीचे वो ताला लगा होता है वो।
ਖਸਮਾਂ ਨੂੰ ਖਾ ਗਏ ਤੇਰੇ ਫਜ਼ੂਲ ਸਵਾਲ। ਛੇਤੀ ਕਰ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮੈंने ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਨੂੰ ਘਰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਸੀ ਵੀਡੀਓ ਗੇਮ ਵਿੱਚ ਵੜਾ ਹੋਏਗਾ।
अच्छा, एक बात बताएं कि आपका जो बेटा हुज़ैफ़ा है वो खुद भी गवर्नमेंट ऑफिसर बनना चाहता है कि आप उसको फोर्स कर रही हैं?
हम्म और नहीं कहाँ, उसको तो कंप्यूटर का शौक है, ਹਰ ਵੇਲੇ कहता है मैंने कोई वो फ्री लाम काम करना है तो पैसे कमाने हैं।
I think वो फ्रीलांसिंग की बात कर रहा है शायद।
ਆਹੋ ऐसे ही कुछ होंदा है, ਮੈਨੂੰ ये अंग्रेजी वाले जो बड़े बड़े लफ्ज है ना ऐ नहीं आंदे। देख मेरी बात सुन, है कोई भी कंप्यूटर कुछ भी नहीं कमांदा आजकल, है भला कोई कमाई होंदी कंप्यूटर से?
हम्म।
नहीं, हम बड़े लोग हैं, हमारा तजुर्बा है जिंदगी का, हमें पता है ना, इसीलिए तो ਹਰ ਵੇਲੇ कहनी हूँ कि कोई गवर्नमेंट का अफसर लग जा।
हम्म। अच्छा।
अब हुज़ैफा का ताया आएगा, वो गवर्नमेंट अफसर है, हर महीने ਵੱਖਰੀ सैलरी ਘਰ ਆਂਦੀ है ਤੇ ਉਤਲੀ ਕਮਾਈ ਵੱਖਰੀ, लाइफ सेट है उन्हां दी।
अच्छा। ओ। हम्म।
यही मैं इसको पट्टियां पढ़ा रही हूँ कि कुछ पढ़ लिख जा, गवर्नमेंट में नौकरी हो जाए तो अच्छे घर च शादी कर दूंगी। और एक बात मैंने डिसाइड कर ली है अभी से, है फैसला मैंने कर लिया है कि बहू जो है ना मैं अपनी मर्जी से लेकर आऊंगी, अपनी जात और मसलक वाली।
वो क्या? वाई?
वो बड़े मजे की गल है, साथ वाली शानो नहीं आएगी।
हाँ, आपकी हमसाई जिसके आप आप जिसकी चाथी मारती हैं घर पे।
हम्म और वही हर किसी को सारी स्कीम ना बता दे। बात सुन मेरी, वो शानो जो है वो किसी और मसलक की है ते ससुराल वाले किसी और मसलक ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ, और ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਨੋ ਦੇ ਬੱਚੇ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਮਾਂ ਦੇ ਮਸਲਕ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ।
ओ।
ਤੌਬਾ ਤੌਬਾ, ਅੱਲਾ ਜੀ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ।
यार ये किस तरह की आप जाहलाना बातें कर रही हैं यार, दुनिया इतनी तरक्की कर गई है और आप अभी तक ये ज़ात पात, ये मसलक और इसी में, यार आप इंसानियत के लेवल पर अगर आप सोचें ना तो ये चीज़ें आपको बहुत छोटी छोटी लगेंगी।
हम्म हम्म
ये पता नहीं कौन से यार अनासर हैं जो कि मतलब नफ़रत फैला रहे हैं हम लोगों के अंदर। जो तक मेरा ज़ाती ख्याल है ना कि एक एक बच्चे को, एक इंसान को अपना करियर और लाइफ पार्टनर चूज़ करने का हक होना चाहिए, किसी को उसको फोर्स नहीं करना चाहिए।
है उमर, तूने बहुत अच्छी बात की है वैसे मेरा पुत।
Thank you.
बात सुन, यही सारी बात उर्दू में लिख के दे दे मुझे कागज पे, जरा मैं पढ़ पढ़ के जो है ना अपने आप को याद करा दूं। है अभी लिख के दे मुझे जल्दी।
Why not, मैं अभी आपको लिख देता हूँ।
हाँ तेरा क्या काम है? हर वेले चाका चाकियां करता है ये मुंडा तेरा स्टूडियो वाला ना ठीक नहीं हैगा।
अच्छा ये लें, ये मैंने आपको लिख कर दे दिया।
हाँ शुक्रिया। हैं लिख दिया ना सारा कुछ?
जी बिल्कुल।
ऐ फड़, ये ले ये ले।
आउच।
ठंड पै गई सीने च।
तो नाज़रीन, ये थी आज हमारे साथ Middle Class Ami. आज के इस पॉडकास्ट का मैसेज ये है, मकसद ये है, किसी को तज़लील करना नहीं है, बल्कि एक मैसेज देना है कि हमारी जो सोसाइटी है उसमें एक बहुत बड़ा जनरेशन गैप है बड़ों के दरमियान और छोटों के दरमियान। टेक्नोलॉजी ने अचानक बहुत स्पीड से तरक्की की है, हमारे हाथों में स्मार्टफोन आ गए बच्चों के हाथों में, जबकि हमारे जो बड़े लोग हैं वो अभी भी उसी ऑर्थोडॉक्स सोच के साथ चल रहे हैं कि डॉक्टर, इंजीनियर या गवर्नमेंट अफसर बन जाओ तो लाइफ सेट हो जाएगी। हालांकि टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर चुकी है कि छोटे छोटे बच्चे टीनेजर्स अर्ली ट्वेंटीज़ में करोड़ोंपति बन रहे हैं टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके। तो मेरी छोटी सी गुजारिश है, अगर पेरेंट्स ये मैसेज देख रहे हैं, ये वीडियो देख रहे हैं कि भाई लाइफ पार्टनर और करियर, इसमें जो अपने फैसले हैं बच्चों पर मुसल्लत मत कीजिए, बल्कि उनको साथ दीजिए, उनको समझने की कोशिश कीजिए। तो इसके साथ ही अपने होस्ट Umar Saleem को दीजिए इजाज़त। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अम्मा जी,
हाँ हाँ पुत्र, हो गई तेरी पॉडकास्ट पूरी है?
अम्मा जी, आ, आ, हाँ हाँ, बस वो भी मैं वाइंड अप।
वैसे उमर तू मेरा पुत बहुत चंगी गल्लां करदा है।
हाँ, thank you so much ji.
बात सुन, तू रोज जो है ना साडे घर च आ, डिनर मेरी तरफ से होगा है, बस तूने ना मेरे सराहने बह के रोज रात को ऐसी चंगी गल्लां करनी है।
Seriously.
तेरी बोंगियां सुन के ना बहुत सोहनी नींद आई है मैनू। है हुज़ैफा चल मेरा पुत घर चलिए है, अब्बा जी वेट करेंगे तुहाडा।